राम राम सब प्यारे किसान भाइयों, Marwadi Kisan चैनल पर आपका स्वागत है। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो शेयर किया था जिसमें मैंने बताया था आप घर पर बीज द्वारा कैसे टमाटर का सीडलिंग प्लांट तैयार करें। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा हो तो आप मेरे चैनल पर जाकर वो वीडियो देख सकते हैं। और आज मैं बता रही हूँ, अगर आपने टमाटर का सीडलिंग प्लांट तैयार किया तो उनका ट्रांसप्लांट किस प्रकार करें कि उनकी ग्रोथ अच्छी हो और वे जले नहीं और उन पे टमाटर लगे उन पौधों पर। तो आज मैं बता रही हूँ आप टमाटर के सीडलिंग प्लांट का ट्रांसप्लांट बड़े ग्रो बैग या बड़े गमले में किस प्रकार करें। तो उसके लिए सबसे पहले आप मिट्टी तैयार कर लें। मिट्टी तैयार करने के लिए आप कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट को बराबर मात्रा में मिला लें और मिट्टी ऐसी होनी चाहिए जो न्यूट्रिएंट से भरपूर हो और मॉइस्चराइजर को होल्ड करके रखे। और अगर आपके पास कंपोस्ट व वर्मी कंपोस्ट नहीं है तो आप साधारण मिट्टी, गोबर और कंपोस्ट यानी गोबर की खाद को मिलाकर मिट्टी तैयार कर सकते हैं। और मेरे पास कोई ग्रो बैग नहीं है तो मैं इसलिए ये जो सीमेंट के कट्टे वगैरह होते हैं इनमें इन टमाटर के सीडलिंग प्लांट का ट्रांसप्लांट कर रही हूँ। इसके लिए आप एक एक पौधे को अच्छे से निकाल लें। ध्यान रखें कि उनकी जड़ें टूटे ना। अगर जड़ें टूटेगी तो उनकी ग्रोथ नहीं होगी, तो आप एक एक पौधे को अच्छे से निकाल लें, उसके बाद ट्रांसप्लांट करें। किसी भी पौधे का आप जो सीडलिंग प्लांट तैयार करते हो तो अगर आप ट्रांसप्लांट करते हो तो वो शाम के समय या सुबह के समय करने चाहिए, दोपहर में ना करें ताकि कड़ी धूप में पौधा जल जाएगा। तो मैं शाम के समय कर रही हूँ, आप शाम के समय ट्रांसप्लांट करके हल्की सिंचाई दे दीजिएगा तो पौधे की ग्रोथ अच्छी होगी। और जहाँ पे डायरेक्ट धूप आती है वहाँ पे ना रखें, जहाँ हल्की धूप आती है वहाँ पे पौधे को रख दे ताकि धूप से पौधा जले नहीं। इस प्रकार से आप कुछ दिन बाद में और सिंचाई कर दीजिए, जिससे पौधा जलेगा भी नहीं और उसकी ग्रोथ भी अच्छी होगी। और उसे समय समय पर न्यूट्रिएंट देते रहे। और आप जब भी टमाटर के फूल आने लगे तो आप उसको जिप्सम दे सकते हैं या आप जो चौक होती है वो दे सकते हैं, जिसमें टमाटर के पौधे पर कैल्शियम की पूर्ति होगी और वो उस पर टमाटर ज़्यादा आएंगे। अगर अगर आपको ये वीडियो ट्रांसप्लांट करने का वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर व चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जय जवान जय किसान, थैंक यू.